वैसे तो एरोप्लेन का रंग सफ़ेद होने के कई कारण होते हैं, लेकिन सबसे बड़ा कारण होता है वाइट कलर प्लेन को सूरज की किरणों से बचाता है। प्लेन का रंग सफ़ेद होने की सबसे बड़ी वजह प्लेन को गर्मी से बचाना होता है। प्लेन रनवे से लेकर आसमान तक धूप में ही रहता है, इस वजह से ज़्यादातर प्लेन्स का रंग वाइट कलर का होता है। क्या आपको पता है कि एक मिनट में इंटरनेट में क्या क्या होता है? यूट्यूब पर एक मिनट में 41 मिलियन वीडियोस देखे जाते हैं। फेसबुक पर एक मिनट में 90,000 लोग लॉगिन करते हैं। व्हाट्सएप पे हर मिनट 16 मिलियन टेक्स्ट मैसेजेस भेजे जाते हैं। ज़्यादातर स्कूल बस पीली क्यों होती है? दरअसल स्कूल की बसों का रंग सुरक्षा की दृष्टि से पीला रखा जाता है। माना जाता है कि पीला रंग होने से बस दूर से ही देखी जा सकती है। साथ ही ये बस बारिश, रात, दिन, कोहरे सभी में आसानी से दिखाई दे जाती है, इसलिए दुर्घटना का खतरा बहुत ही कम होता है। पूरे विश्व में सिर्फ बांग्लादेश ही एक ऐसा देश है जहाँ पर तीन रेलवे ट्रैक का इस्तेमाल किया जाता है। न्यूज़पेपर्स में चार रंगीन रंगों का मतलब क्या होता है? इन चार रंगीन रंगों का मतलब यह होता है कि सही अनुपात में इन रंगों को अगर जोड़ा जाए तो किसी भी रंग को प्राप्त किया जा सकता है। एक पेपर को प्रिंट करने के लिए इन सभी रंगों की प्लेटें एक पेज पर अलग से रखी जाती हैं और छपाई करते समय एक ही लाइन में होती हैं। अगर अखबार में तस्वीरें धुंधली हो जाती हैं तो इसका यह अर्थ है कि इन चार रंगों की प्लेट्स ओवरलैप हो गई है। ट्रेन की कोच में पीली और सफ़ेद रंग की धारियाँ क्यों लगाई जाती हैं? जब स्टेशन पर ट्रेन आती है तो बहुत ही सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको इस बात की उलझन होती है कि जनरल का डब्बा कौन सा है। वैसे लोग इस पीली रंग की धारी को देखकर आसानी से समझ सकते हैं कि यही जनरल का कोच है। इसी प्रकार नीले या लाल रंग की ब्रॉड पीली रंग की धारियाँ विकलांग और बीमार लोगों के कोच के लिए इस्तेमाल में की जाती हैं। भारतीय रेलवे स्टेशन बोर्ड पर समुद्र तल से ऊंचाई क्यों लिखा होता है? आपने जहाँ कहीं भी रेलवे का सफ़र किया हो वहाँ आपने पीले रंग के बोर्ड में, बड़े बोर्ड में स्टेशन का नाम लिखा हुआ देखा होगा। स्टेशन के नाम के नीचे समुद्र तल से उसकी ऊंचाई लिखी होती है। क्या आपको पता है समुद्र तल की ऊंचाई लिखे होने का क्या अर्थ होता है? यात्रियों की सुरक्षा के लिए यह लिखा होता है। हाँ, यह बात अलग है कि यात्री इसका उपयोग नहीं करते हैं। भारत में एक विचित्र स्कूल जहाँ पर बच्चे दोनों हाथों से लिखते हैं। मध्य प्रदेश के सिंगरौली के बुधेला गांव में वीणावादिनी नाम का एक स्कूल है जहां के संचालक वीरंगत प्रताप शर्मा कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को दोनों हाथों से लिखने की शिक्षा देते हैं। इस विद्यालय में कुल दो सौ इक्यासी छात्र अध्ययनरत हैं। स्कूल संचालक को भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की किताब से मार्गदर्शन मिला है। Like, share and do subscribe for more videos.